मुझे पूरा विश्वास है कि उसको देखने के बाद आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अभी तक तो सुना करते थे हरियाणा कैसे जीत गए, महाराष्ट्र कैसे जीत गए, ऐसे हुआ होगा, वैसे हुआ होगा, लेकिन आज हम सबूत के साथ आपको दिखा रहे हैं कि दिल्ली के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी क्या कर रही है। भारतीय जनता पार्टी दिल्ली में बड़े स्तर के ऊपर वोट कटवाने के लिए इलेक्शन कमीशन में एप्लीकेशन दायर कर रही है और इलेक्शन कमीशन में चोरी छिपे इन एप्लीकेशंस के ऊपर कार्रवाई चल रही है। आज मैं आपको एक ही विधानसभा का डेटा दिखाऊंगा और आने वाले दिनों में हम एक एक करके और भी विधानसभाओं का डेटा आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। शाहदरा विधानसभा में पिछले एक महीने में भारतीय जनता पार्टी ने 11,018 वोट कटवाने की एप्लीकेशन दी है। ये वो एप्लीकेशंस हैं। ये आप देखिए, ये इसमें हर पेज के ऊपर भारतीय जनता पार्टी के पदाधिकारी के दस्तखत हैं। विशाल भारद्वाज, बीएलए वन, शाहदरा विधानसभा, भारतीय जनता पार्टी प्रदेश, दिल्ली प्रदेश। विशाल भारद्वाज, शाहदरा विधानसभा, भारतीय जनता पार्टी, दिल्ली प्रदेश। हर एक के ऊपर आप देखेंगे कि इनके बीजेपी के पदाधिकारी के साइन हैं और दस्तखत हैं, और ये इस पे भी हर एक पेज पे साइन है, दस्तखत हैं इस पे भी। और ये देखिए, ये बीजेपी ने बकायदा अपने लेटर हेड के ऊपर वोट कटवाने के लिए एप्लीकेशन दी है। ये बीजेपी ने अपने लेटर हेड के ऊपर वोट कटवाने के लिए एप्लीकेशन दी है। ये 11,000 लोगों के वोट कटवाने की एप्लीकेशंस पिछले एक डेढ़ महीने में ऑलरेडी दे चुके हैं और वो सिलसिला जारी है। हर दूसरे तीसरे दिन आते हैं, हजार पाँच सौ लोगों के वोट कटवाने की एप्लीकेशन दे जाते हैं। अभी चुनाव तक पता नहीं शाहदरा शाहदरा में कितनी और वोट कटवाएंगे। इनमें एप्लीकेशंस में ये कहा गया है कि ये ग्यारह हजार अठारह लोग या तो शिफ्ट हो गए हैं या मर गए हैं। हमारे लिए इतने कम समय में सारी जितनी ग्यारह हजार एप्लीकेशंस हैं उनकी तहकीकात करना संभव नहीं था, तो हमने इसमें से रैंडमली 500 लोग छांटे और 500 लोगों की जब हमने जांच की, इसमें से एक्चुअली इनमें कई झुग्गी बस्तियों के हैं, कच्ची कॉलोनियों के रहते हैं, उन एड्रेसेस मिलने बड़े मुश्किल हो जाते हैं, तो कई एड्रेसेस नहीं मिले, लेकिन जो एड्रेसेस मिले उनमें 500 में से 372 लोग ऐसे मिले जो कि वहीं रह रहे हैं। 372 लोग ऐसे मिले, ये उन 372 लोगों की लिस्ट है जिनको हम लोग हमने लोकेट किया, जिनके नाम बीजेपी की लिस्ट में है कि इनके नाम काट दिए जाएं, क्योंकि ये उन, उनका कहना है वो शिफ्ट कर गए हैं, वो शिफ्ट नहीं किए हैं, वो वहीं रह रहे हैं। ये 372 लोगों की लिस्ट है। दरअसल ये शिफ्ट नहीं किए हैं, ये लिस्ट हम हम अभी आपको दे देंगे, ये 372 लोगों की लिस्ट। इसका मतलब 500 में से 372, उसके अलावा कई ऐसे भी थे जिनके एड्रेस नहीं मिले। 75% लिस्ट जो है इसका मतलब इनकी गड़बड़ है। हमने तो एक सैंपल साइज लिया था 500 का, उसमें से हमने जब देखा तो 372 सही मिले, तो इसका मतलब जो 11,000 की लिस्ट दी गई है उसमें 75% से ज़्यादा ही, क्योंकि एड्रेस नहीं मिले कहीं के एड्रेस उनके मिल जाते तो हो सकता है बाकी भी मिल जाते। इसका मतलब 75% से ज़्यादा लोग सही है, वहीं रह रहे हैं, जिनको गलत कटवाने के लिए उन्होंने डाला है। जब इन लोगों से हमने पूछा, ये अधिकतर आम आदमी पार्टी के वोटर मिले हमें, मैक्सिमम लोग इसमें आम आदमी पार्टी के मिले। शाहदरा विधानसभा में कुल एक लाख छियासी हजार तीन सौ बासठ वोट हैं, एक लाख छियासी हजार मोटे मोटे वोट हैं टोटल। इसमें से बीजेपी ग्यारह हजार वोट कटवाना चाहती है, यानी कि एक ही विधानसभा से 6% वोट डिलीट करवाने की एप्लीकेशन आ चुकी है, अभी पता नहीं कितनी और आएंगी। 6% वोट एक विधानसभा से अगर आप कटवा देंगे तो चुनाव का मतलब क्या? ऐसे लोगों के वोट जो एग्जिस्ट करते हैं, जो रह रहे हैं, जिनकी डेथ नहीं हुई है, ऐसे लोगों के वोट कटवाना चाहती है। आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं, पिछली बार आम आदमी पार्टी शाहदरा विधानसभा मात्र पांच हजार दो सौ चौरानवे वोट से जीती थी। हम पांच हजार दो सौ चौरानवे वोट से विधानसभा जीते और यह ग्यारह हजार हमारे वोट कटवा रहे हैं, तो फिर चुनाव का मतलब क्या रह गया? इसमें इलेक्शन कमीशन की भूमिका बहुत संदिग्ध है। इलेक्शन कमीशन का एक रूल है, <coughs> डेली जितने लोगों के वोट कटने की एप्लीकेशन आती है, इलेक्शन कमीशन को उसकी डिटेल अपनी वेबसाइट पे डेली फॉर्म दस, दस नंबर फॉर्म, फॉर्म टेन में डालनी होती है। आप इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको अलग-अलग विधानसभाओं की मिलेगी, मैं बताऊंगा अभी।
आपको जान के ताज्जुब होगा कि कल तक इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे शाहदरा विधानसभा में मात्र 487 एप्लीकेशन दिखाई जा रही हैं कि डिलीशन के लिए आई हैं। इसका मतलब जो 11000 एप्लीकेशन बीजेपी ने दी हैं, वो चोरी छुपे उसके ऊपर काम चल रहा है। इलेक्शन कमीशन ने अपनी वेबसाइट पे नहीं डाली हैं। दोबारा मैं बता दूँ, इलेक्शन कमीशन में जितनी भी एप्लीकेशन डिलीशन की आती हैं, इलेक्शन कमीशन को अपनी वेबसाइट पे डालना पड़ता है कि ये ये एप्लीकेशंस डिलीशन के लिए आई हैं, डिलीट करने के लिए। हम इस पे कार्रवाई कर रहे हैं। कल तक की डेट पे पिछले एक महीने में इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे जो एप्लीकेशंस आई हैं, वो नंबर दिखाया जा रहा है मात्र 487 जबकि 11000 तो अकेले बीजेपी ने दी हैं। तो इसका मतलब इलेक्शन कमीशन बीजेपी के एप्लीकेशंस को तो दिखाई नहीं रहा अपनी वेबसाइट पे। और जबकि उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन कार, कार्रवाई शुरू कर चुका है। और उसका सबूत ये है, इलेक्शन कमीशन ने 22 नवंबर को ये ऑर्डर पास किया है, जिसमें इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि ये अटैच करके कि ये सारे बीजेपी की जितनी एप्लीकेशन आई है, इन पे कार्रवाई की जाए। ये ऑर्डर है इलेक्शन कमीशन का। इलेक्शन कमीशन ने ऑर्डर कर दिया कि इन सारी बीजेपी की एप्लीकेशंस पे कार्रवाई करो, लेकिन अपनी वेबसाइट पे इसकी डिटेल नहीं डाली। तो इलेक्शन कमीशन की क्या मंशा है? इलेक्शन कमीशन इसका मतलब चोरी छिपे बीजेपी के सारी डिलीशन की एप्लीकेशंस के ऊपर काम कर रहा है। इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे ही देखें तो मैं आपको 14 विधानसभाओं की डिटेल बताता हूँ। जनकपुरी में इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट के हिसाब से छह हजार दो सौ सैंतालीस एप्लीकेशन डिलीशन की आई हुई हैं। जैसा मैंने बताया कि शाहदरा में ग्यारह हजार हैं, वो तो छुपा गए। जनकपुरी में छह हजार दो सौ सैंतालीस, संगम विहार में पांच हजार आठ सौ बासठ, आरकेपुरम में चार हजार दो सौ पचासी, पालम में चार हजार इकतीस, द्वारका में चार हजार तेरह, तुगलकाबाद में तीन हजार नौ सौ सत्तासी, ओखला में तीन हजार नौ सौ तैंतीस, करावल नगर में दो हजार नौ सौ सत्तावन, लक्ष्मी नगर में दो हजार एक सौ सैंतालीस, मुस्तफाबाद में दो हजार इक्यावन, विकासपुरी में उन्नीस सौ तेईस, उत्तम नगर में अठारह सौ सात, कृष्णा नगर में सोलह सौ इकतीस, मटियाला में पंद्रह सौ इकसठ। ये कौन डाल रहा है इतनी डिलीशन की एप्लीकेशंस चुनाव के डेढ़ महीने पहले? और ये तो मैंने जो विधानसभाएँ कुछ बताई हैं, ये तो वो एप्लीकेशन है जो उनकी वेबसाइट पे है। वेबसाइट के बाहर चोरी छिपे पता नहीं कितनी एप्लीकेशंस के ऊपर इलेक्शन कमीशन काम कर रहा है काटने के लिए।
ये जनतंत्र के लिए खतरा है। एक एक वोटर कार्ड, वोट डालने का अधिकार हमारे देश के नागरिक का बेसिक अधिकार है। अगर उससे वो अधिकार ही छीन लिया जाएगा तो उस देश के नागरिक होने का कोई मतलब नहीं रह जाता। अपनी सरकार चुनने, बाबा साहब अंबेडकर ने सबसे बड़ी बात 1950 में यही हुई थी, उस वक्त पूरी दुनिया में नहीं था यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज फ्रेंचाइज, कि हर नागरिक को, चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो, उसको चाहे इस जात का हो चाहे उस जात का हो, चाहे इस धर्म का हो चाहे उस धर्म का हो, उसे वोट डालने का और अपनी सरकार चुनने का अधिकार है। ये अधिकार इलेक्शन कमीशन और बीजेपी मिलके देश के नागरिकों से सरेआम छीन रहे हैं। लोग सुबह सुबह वोट डालने जाते हैं, वहां जाके देखते हैं कि उनका वोट कटा हुआ है, वोट नहीं मिलता, चीखते हैं, चिल्लाते हैं, मीडिया दो बाइट ले लेता है और उसके बाद मामला दब जाता है, सरकारें बन जाती हैं। और अब पता चल रहा है कि सरकारें कैसे बनती हैं। हमने अखबारों में तो बहुत पढ़ा था, कांग्रेस ये आरोप लगा रही है, शिवसेना ये आरोप लगा रही है। हरियाणा और महाराष्ट्र में बड़े स्तर पे क्या हुआ मुझे नहीं पता, लेकिन आज इस खुलासे के बाद एक शक तो होता है कि कुछ तो गड़बड़ हुई है। आज हम आपके सामने कुछ ऐसे लोगों को पेश कर रहे हैं जिन लोगों के नाम कटे हुए हैं, नाम काटने की एप्लीकेशन दी गई, लेकिन वो नाम, वो लोग मौजूद हैं, वहीं रह रहे हैं। ये सब वो लोग हैं जो आज आए हैं वहां से। कुछ ही लोगों को हम ला पाए, बहुत सारे लोगों को नहीं ला पाए। उपेंद्र कुमार जी होंगे यहाँ पे। उपेंद्र जी, आप ए तीन सौ चौंतीस में ही रहते हैं, तो आप शिफ्ट तो नहीं हुए वहां से? वहीं पे रहते हैं। आप अपना कोई वो कार्ड वार्ड लाए हैं साथ? ये इनका कार्ड है, ये वहीं रहते हैं। बीजेपी ने इनका वोट काटने के लिए एप्लीकेशन डाली हुई है। उमा देवी जी, उमा देवी जी, आप बी एट अंबेडकर नगर में रहती हैं, आप भी शिफ्ट तो नहीं हुए? इनका भी वोटर कार्ड काटने के लिए बीजेपी ने डाला हुआ है। शंभू कुमार, शंभू कुमार, आप बी तीन सौ छब्बीस में रहते हैं, खुद का है, पूरे परिवार का वोट काट दिया इनका, ये बता रहे हैं। सुनील कुमार बी तीन सौ छब्बीस में रहते हैं आप, शिफ्ट तो नहीं हुए, वहीं रह रहे हैं। सुकेश कुमार, वो रे आप सुकेश जी, आप भी बी तीन सौ छब्बीस में रहते हैं। ये और भी बहुत सारे लोग हैं, आप इसके बाद मीडिया के लोग इनसे बातचीत कर सकते हैं। कई लोग आए हुए हैं, मैं सबका नाम तो यहाँ नहीं ले पाऊंगा, लेकिन आप इनसे बातचीत कर सकते हैं। ये सब लोग जिंदा हैं, वहीं रह रहे हैं, और इनके सबके ग्यारह हजार जीवित लोगों के, मौजूदा लोगों के वोट काटने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने इलेक्शन कमीशन में अप्लाई कर दिया और इलेक्शन कमीशन चोरी छिपे, बिना लोगों को बताए, बिना वेबसाइट पे डाले, इलेक्शन कमीशन जो है इनके वोट काटने की साजिश रच रहा है।
बीजेपी दिल्ली की जनता से बुरी तरह से डरी हुई है। दिल्ली की जनता बीजेपी से बहुत नाराज है। जिस तरह से पूरे दिल्ली के अंदर बीजेपी ने कानून व्यवस्था का बेड़ा गर्क कर दिया, खुलेआम मां बहनों की इज्जत लूटी जा रही है, खुलेआम गोलियां चल रही है, गैंगस्टर्स की राजधानी बना दिया है। दिल्ली के लोग बीजेपी को मजा चखाना चाहते हैं और बीजेपी को पता है कि वो बुरी तरह से हार रही है। अब अंत पंत में उन्होंने ये तरीका ढूंढा है कि लोगों के आम आदमी पार्टी के ढेरों वोट कटवाओ और चुनाव जीतो। लेकिन आज के इस खुलासे के बाद दिल्ली के लोगों को भी बहुत गुस्सा आएगा, उनका गुस्सा और बढ़ेगा और दिल्ली की जनता ये सफल नहीं होने देगी किसी भी हालत में। और चुनाव आयोग की साख दांव पे है। मैं चुनाव आयोग से हाथ जोड़ के विनती करता हूं, पूरे दिल्ली की हर विधानसभा में किस कितने वोट चोरी छिपे तरीके से काटने की चाल चली जा रही है, इसको आज वेबसाइट पे शाम तक डाल दिया जाए। किस विधानसभा में कितने वोट काटने के लिए चोरी छिपे बिना बताए प्रोसेसिंग चल रही है, वो सारे के सारे डिटेल्स आज वेबसाइट पे शाम तक डाले जाएं। और दूसरा, आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं, 28 अगस्त से लेके 18 अक्टूबर तक दो महीने इलेक्शन कमीशन ने समरी रिवीजन किया था। समरी रिवीजन होता है किसी भी चुनाव के पहले इलेक्शन कमीशन अपने अधिकारी घर घर भेजता है पूछने के लिए कि कोई वोट शिफ्ट हो गया, कोई मर गया। अट्ठाईस अगस्त से 18 अक्टूबर तक दो महीने तक इलेक्शन कमीशन ने घर घर भेज के अपनी कार्रवाई करी। अब क्या बच गया? 18 अक्टूबर के बाद अगर बीजेपी 11,000 वोट कटवा रही है तो कुछ तो गड़बड़ है। या तो इलेक्शन कमीशन ने अपनी काम ठीक से नहीं किया वो दो महीने के अंदर। अब दो महीने में अगर इलेक्शन कमीशन ने घर घर घूम के सारी कार्रवाई कर ली तो अब बीजेपी के 11,000 वोट के, कि, किस बेसिस पे काटे जा रहे हैं? तो हमारी मांग है कि 18 अक्टूबर के बाद कोई भी वोट दिल्ली के अंदर काटा नहीं जाना चाहिए चुनाव तक। मान लीजिए कोई वोट, कोई आदमी शिफ्ट हो गया, क्या फर्क पड़ जाएगा? लेकिन अगर किसी सही आदमी का वोट कट गया, वो तो वोट डालने से वंचित हो जाएगा। तो हमारी ये मांग है कि अब सारी कटिंग डिलीशन दिल्ली के अंदर बंद की जाए, कोई भी वोट डिलीट ना किया जाए। इसके अंदर मैं उन लोगों को आगाह कर दूं, ये जो बीजेपी का अधिकारी है जिसने डाला, इसके ऊपर कानूनी कार्रवाई करेंगे, हम भी करेंगे और हम इलेक्शन कमीशन से भी मांग करेंगे। इसके ऊपर कानूनी कार्रवाई बनती है। भारतीय न्याय संहिता की धारा 174, धारा 318 और धारा 217, धारा एक सौ छियानवे और धारा 61, इसके तहत भारतीय न्याय संहिता की धारा, इन धाराओं के तहत हम कार्रवाई करेंगे। रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट की धारा 31, धारा 125 और धारा 136 का इन्होंने उल्लंघन किया है। और जितने बीएलओ हैं, जितने एईआरओ हैं, जितने रिटर्निंग ऑफिसर हैं, उनको भी मैं चेतावनी देना चाहता हूं, गलत काम मत करना, दस्तखत तुम्हारे हो रहे हैं, सरकारें आती जाती रहती हैं, कागज पक्के रहते हैं, आज नहीं तो कल जेल तुम जाओगे, तुम्हारे ऊपर दबाव डालने वाले नहीं जाएंगे। अगर ज्यादा दबाव डालें छुट्टी पे चले जाना, लेकिन गलत काम किसी हालत में मत करना। मैं सबको चेतावनी देना चाहता हूं, सबके ऊपर एक्शन होगा अगर जो गलत काम करेगा। शंटी जी कुछ कहना चाह रहे थे।
बहुत ही संक्षेप में केजरीवाल जी ने बताया, वोट देना मौलिक अधिकार है, उसका फंडामेंटल राइट है। जिस अंबेडकर कैंप की बात करी है सर ने अभी, बयालीस साल पहले ये अंबेडकर कैंप मेरे सामने बना। मेहनत मजदूरी करने वाले प्रवासी लोग यहाँ रहे आके, कुछ छतरपुर के परिवार थे मध्य प्रदेश के, कुछ उत्तर प्रदेश के थे, फिर बाद में राजस्थान के भी आए। अब पिछले चार दिन से मेरे घर पे दो सौ से ज्यादा ऐसे लोग आए अपने कार्ड हाथ में लेके जिनके नाम लिस्ट में हैं, मैंने देखे। ये सिर्फ मत नहीं काटा जा रहा है, ये किसी के मौलिक अधिकारों का हनन भी हो रहा है कि जो सुविधाएं उनको मिल रही हैं ऑलरेडी किसी भी प्रकार की है, वो जो प्रशासन से मिलती हैं, सरकार से मिलती हैं, शायद उसको भी कटवाना चाहते हैं। और ये बहुत तरीके से किया गया काम। अगर मेरे घर में किसी की मृत्यु हुई है या मेरा कोई बच्चे की शादी हो गई है और शिफ्ट हो गया है, मेरा अधिकार है उसके लिए फॉर्म भरना, जाके सात नंबर मैं फॉर्म भरूंगा कि ये मेरे पिताजी की डेथ होगी, साथ में डेथ सर्टिफिकेट लगेगा। अगर मैरिज होगी है तो जहां वो मैरिज होके गई है वहां का सर्टिफिकेट लगेगा, तब जाके वोट कटती है। खाली किसी के लिख के दे देने से वोट नहीं कटती है। बिल्कुल ठीक कहा सर ने ये। अगर आनन फानन में ये वोटें काटी जाती हैं तो it means है कि कहीं ना कहीं दाल में काला है या काली ही दाल है सारी, इसमें देखना पड़ेगा। और क्योंकि इतनी क्वांटिटी में वोट काट देना ये बहुत बड़ा सरप्राइज की बात है। और वो बेचारे अपनी मेहनत मजदूरी के साथ वहां पे बहुत, आप कभी जाके देखिए तो वहां बहुत छोटे छोटे घर हैं, मुझे लगता है दस गज का, आठ गज का, बारह गज का, और उनका मौलिक अधिकार छीन लेना, उनके फंडामेंटल राइट को छीन लेना, मैं तो कहूँगा ये मानव अधिकार के भी खिलाफ है। इसलिए जो ये कदम उठाया जा रहा है बिल्कुल ठीक उठाया जा रहा है। धन्यवाद।
नहीं, मुझे तो बस इतना ही जोड़ना है कि आज़ादी की लड़ाई में गांधी जी ने, भगत सिंह जी ने लड़ाई इसलिए लड़ी थी, इतने लाखों लोगों ने, शहीदों ने लड़ाई इसलिए लड़ी थी कि देश के लोगों को अपनी सरकार चुनने का अधिकार मिले, वोट देने का अधिकार मिले। तो इस तरह तो भारतीय जनता पार्टी चुनाव हारने के डर से लोगों को आज़ादी के पहले वाले दौर में पहुंचा रही है। ये तो उन शहीदों की आत्मा के साथ भी गद्दारी कर रही है भारतीय जनता पार्टी। लोगों का वोट बना हुआ है और वोट कटवा के चोरी छिपे चुनाव आयोग से इस तरह से तो देश को उसी दौर में लेके जा रही है जो आजादी से पहले था। अंग्रेजी राज चला रखा है क्या? तो चुनाव आयोग संज्ञान ले इस पे और पूरे अधिकार का इस्तेमाल करते हुए इस सब बदमाशियों को रोके, यही हमारी मांग है।
मैं बस एक ही चीज सर ने जो बात कही उसमें जोड़ना चाहूंगा कि शाहदरा विधानसभा में पिछले 2020 के चुनाव में जब आम आदमी पार्टी की एक लहर दिल्ली में थी, तब लगभग बावन सौ वोटों से हम ये सीट जीते थे। बावन सौ वोटों का हमारा वोटिंग मार्जिन था और आज जो हमारे हाथ दस्तावेज लगे हैं वो दिखाते हैं कि ग्यारह हजार से ज्यादा वोट काटने के तो आवेदन पत्र बीजेपी जमा करा चुकी है। तो ये दिखाता है कि आम आदमी पार्टी के वोट सिस्टमैटिक ढंग से कटवाए जा रहे हैं विधानसभा दर विधानसभा, और पूरा आकलन करके कि इतना वोटिंग मार्जिन था, इतने वोट से आम आदमी पार्टी जीती, तो उससे दो गुना, तीन गुना, चार गुना वोट कटवा दें ताकि चुनाव फ्री एंड फेयर ना हो। तो ये चुनावी मशीनरी से छेड़छाड़ का प्रतीक है और ये दिखाता है कि बीजे, बीजेपी अपनी हार भी कबूल कर चुकी है कि वे आने वाले 2025 के विधानसभा चुनाव सही ढंग से तो जीत नहीं सकती, तो इस प्रकार के हथकंडे अपनाकर चुनावों को प्रभावित किया जाए।
आने वाले दिनों में अगले दो तीन दिन में एक और विधानसभा का खुलासा करेंगे हम। अगर कोई क्वेश्चन है तो आप बताइए। सब कुछ अभी सारी वकीलों के साथ भी बैठेंगे, वो भी करेंगे, इलेक्शन कमीशन के भी जवाब का इंतजार करेंगे कि इलेक्शन कमीशन चोरी छिपे वोट काटने की प्रक्रिया क्यों कर रहा है, उनके, उनका, उनकी क्या मजबूरियां हैं या क्या प्रॉब्लम है कि ग्यारह हजार वोट काटने की प्रक्रिया शुरू हो गई और वेबसाइट पे नहीं आया। करेंगे, सारे करेंगे, अब सारे वो सब कानूनी प्रक्रिया की जाएगी, वो भी जाएंगे। अभी इसके बाद सारी कानूनी प्रक्रिया, इलेक्शन कमीशन से मिलने का काम सब कुछ करेंगे। ये हम लोगों ने इनसे बात की, ये लोग बता रहे हैं कि झुग्गी बस्ती में आया था कोई अंबेडकर कैंप में, और जहां जहां केवल अंबेडकर कैंप नहीं, कई जगह कटे हैं, कोई जा रहा है, कौन है वो, बीएलओ है कि बीजेपी का आदमी है, आ जाके पूछता है कौन सी पार्टी को वोट दोगे, उसको क्रॉस कर देता है आम आदमी पार्टी बोले तो, और बीजेपी बोले तो टिक कर देता है। ये कौन लोग जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ये कुछ समझ नहीं आ रहा।
Uh, sir, uh, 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 by rules, whenever they, they remove the names, whenever they cut the names, they are, as a national party, they are, they are supposed to tell you. For the names you have mentioned, has AAP, have the AAP representatives been, uh, been told by the BJP?
Nothing, nothing. This is all we have received through sources. Interestingly, someone from within BJP has given us. We have not received anything.
So you are saying this has been told to you by the BJP?
Someone within BJP has given us all these papers. More papers are coming, don't worry. अभी एक और विधानसभा एक दो दिन बाद आए करेंगे हम।
अभी कटे नहीं है, कटने की प्रक्रिया चालू हुई है, इसीलिए आज प्रेस कॉन्फ्रेंस है। आप लोग अच्छे से उठाइए और इन लोगों के वोटिंग अधिकार को जारी जिंदा रखिए। अभी कटे नहीं है ये नाम, लेकिन अगर आप लोगों ने आवाज नहीं उठाई तो इनके सबके वोट कट जाएँगे। ये ग्यारह हजार तो शाहदरा का है, बाकी का जैसे जो इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे है वो मैंने अभी आपको टॉप की दस बारह विधानसभाओं का बताया था। जनकपुरी में छह हजार वोट कटवा रहे हैं। छह हजार वोट कटने के बाद चुनाव क्या बच जाएगा? संगम विहार में पांच हजार आठ सौ, आरकेपुरम में चार हजार दो सौ पचासी, पालम में चार हजार, द्वारका में चार हजार, इस तरह से सारी ये तो वो है जो वेबसाइट पे डले हुए हैं इलेक्शन कमीशन की, उसके अलावा पता नहीं कितने हैं।
इन्हीं इतने वोटों की हार जीत होती है चुनाव में।
अब आपकी आपकी मदद चाहिए, हम भी करेंगे, आप भी कीजिए। जनतंत्र तो सबका है, देश तो सबका है, आपका भी है, मेरा भी है। हो सकता है आप लोग भी अपने वोट चेक कर लो, आप में से भी कईयों के कटे हुए मिलेंगे। ये ये नहीं देखते अमीर है कि गरीब है, वो ये देखते हैं आम आदमी पार्टी वाला कौन है। ठीक है, thank you.
एक वो वो लोग आ रहे हैं ऊपर।
अच्छा, मुझे आइडिया नहीं है इसका, मैं पता कर लेता हूँ।
एक मिनट सर, वो आ रहे हैं। ये सर दो मिनट, ये लोग सब एक बार यहाँ जाएँगे।
हाँ, thank you, thank you. आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग समय निकाला आपने, पर बहुत गलत काम कर रहे हैं आज आप लोग आए। नहीं, हम नहीं लड़ने देंगे।